दोस्तों नमस्कार। आज हम लोग चलते हैं द्वादश ज्योतिर्लिंग कथा में Kedarnath. पिछले कई दिनों से सावन मास में बाबा bholenath की यात्रा में हम लोगों ने यात्रा की, सारे द्वादश ज्योतिर्लिंग घूमते हुए आज पहुंचेंगे बाबा bholenath के दरबार Kedarnath. वैसे तो हिंदुओं में 5 केदार माने गए हैं। पहला जो गिरिराज हिमालय की केदार नामक चोटी पर अवस्थित है, वो देश के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक Kedarnath धाम है। मान्यता के अनुसार यह माना जाता है कि केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग के प्राचीन मंदिर का निर्माण पांडवों ने करवाया था और स्कंद पुराण के अनुसार Kedarnath में महिष अर्थात भैंसे यानी बैल का पिछला अंग का पूजा किया जाता है। इसके पीछे एक बहुत अच्छी पौराणिक कथा है जो आगे हम इस कथा में बताएंगे कि Kedarnath का जो शिवलिंग है वो त्रिकोण आकार का क्यों है। Kedarnath का जो शिवलिंग है वो त्रिकोण आकार का है, तो क्यों है। दूसरा केदार तुंगनाथ को बोला जाता है, जो द्वितीय केदार के रूप में प्रसिद्ध तुंगनाथ मंदिर है। यहाँ पर भगवान शिव की भुजा के रूप में पूजा अर्चना की जाती है, यानी कि वहां पर जो भगवान शिव की पूजा की जाती है वो भुजा का स्वरूप है। तीसरा केदार रुद्रनाथ है। यह मंदिर एक गुफा में स्थित है जिसमें भगवान शिव की मुख आकृति यानी मुख के रूप की पूजा की जाती है। तीसरा केदार मध्येश्वर है। मध्येश्वर चौखंबा शिखर की तलहटी स्थित मध्येश्वर मंदिर है, जहां भगवान शिव की पूजा नाभि लिंगम के रूप में की जाती है। पौराणिक कथा के अनुसार नैसर्गिक सुंदरता के कारण ही शिव और पार्वती ने मधुचंद्र की रात्रि उसी मध्येश्वर मंदिर में चौखंबा शिखर पर मनाया था। पांचवा केदार कल्पेश्वर नाथ महादेव को माना जाता है। यहाँ भगवान शिव की जटा की पूजा की जाती है। कहते हैं कि कल्पेश्वर नाथ महादेव पर दुर्वासा ऋषि ने कल्प वृक्ष के नीचे घोर तपस्या की थी, तभी से कल्पेश्वर नाथ महादेव की जगह पर कल्पेश्वर या कल्पनाथ के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तो आइए हम लोग इन सबों में से विश्व प्रसिद्ध Kedarnath धाम की चर्चा पौराणिक हिसाब से करते हैं कि आखिर क्यों बाबा बर्फानी, बाबा Kedarnath द्वादश ज्योतिर्लिंगों में सबसे प्रसिद्ध ज्योतिर्लिंग है।
और पुराणों के अनुसार कि बाबा केदारनाथ की स्थापना का क्या पौराणिक कथा है। Kedarnath द्वादश ज्योतिर्लिंगों में से एक माना जाता है। यह ज्योतिर्लिंग त्रिकोण आकार का है। इसकी स्थापना के बारे में कहा जाता है कि हिमालय के केदार श्रृंग पर भगवान विष्णु के अवतार महातपस्वी नर और नारायण ऋषि तपस्या करते थे। उनकी आराधना से प्रसन्न होकर भगवान शंकर प्रकट हुए और उनके प्रार्थना अनुसार इस जगत के नर कल्याण हेतु ज्योतिर्लिंग के रूप में Kedarnath में सदावास करने का वर प्रदान किया। Kedarnath मंदिर के बारे में यह भी मान्यता है कि महाभारत के युद्ध में विजयी होने पर पांडव अपने भाइयों की हत्या के पाप से मुक्ति पाना चाहते थे। इसके लिए भगवान शंकर का आशीर्वाद पाना चाहते थे, लेकिन भगवान शिव पांडवों से नाराज थे, जिसकी वजह से वह उनको दर्शन देना नहीं चाहते थे। बाबा के दर्शन के लिए पांडव काशी पहुंच गए, क्योंकि काशी तो बाबा bholenath की नगरी है, जहां पर उन्होंने अपने जो काशी में शिवलिंग है उनको ये आदेश दे के रखा है, ये आग्रह करके रखा है कि आप काशी का निवास कभी नहीं छोड़ेंगे। ये मैंने पिछले एपिसोड में जब काशी विश्वनाथ की चर्चा किए थे तो पूरी कथा बताया है। अगर आप अभी तक नहीं देखे होंगे तो आप हमारे YouTube channel पर जाकर काशी विश्वनाथ की कथा को सुन सकते हैं। तो काशी में जब बाबा bholenath पांडवों को नहीं मिले तो वे लोग उन्हें खोजते हुए हिमालय तक आ पहुंचे, क्योंकि बाबा bholenath का जो अस्थायी निवास है वो कैलाश है, हिमालय पर्वत पर। भगवान शंकर अंतर्ध्यान होकर केदार में जा बसे। दूसरी ओर पांडव भी लगन के पक्के थे, वो उनका पीछा करते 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 केदार पहुंच गए। अब जब भगवान शंकर ने देखा कि ये पांडव तो जिद्दी हैं, बिना हमसे मिले छोड़ ही नहीं रहे, तो उन्होंने और थोड़ी तपस्या लेने का कोशिश किया कि देखते हैं और कितना लगन है इसको। तो Kedarnath में जहाँ पर बहुत सारे पशुओं के झुंड इधर उधर चर रहे थे, घूम रहे थे, वहाँ पर वो एक बैल का रूप धारण कर लिए और बाकी पशुओं के साथ जाके मिल गए। परंतु पांडवों को भी संदेह हो गया था कि bholenath कुछ लीला कर रहे हैं। तो वो कुछ सोचते तब तक भीम को एक युक्ति सूझी। वो क्या किया, नर और नारायण दोनों पर्वतों पर अपना विशाल रूप धारण करके अपना पैर फैला दिया। और ये युक्ति बाकी पांडवों को समझ में नहीं आई कि भीम कर क्या रहा है।
तो भीम का वो विशाल रूप देखकर बाकी जानवर तो भागने लगे। तो जितने भी जानवर थे, रास्ता वही था, दोनों पहाड़ों के बीच से निकलना, तो भीम के पैर के नीचे से निकल गए। बाबा bholenath, देवाधिदेव महादेव, ये चीज भीम जानते थे, अगर इन जानवरों के बीच में देवाधिदेव महादेव छुपे हुए हैं तो हमारे पैर के नीचे से तो कभी पार नहीं होंगे और बाबा मुझे मिल जाएंगे। तो अन्य सब गाय बैल जब पांव के नीचे से निकल गए तो शंकर जी उस पांव के नीचे से निकलने के लिए तैयार तो थे नहीं। भीम को समझ में आ गई कि यही बाबा बर्फानी है, bholenath यही हैं, और उन्होंने झपट्टे मारकर बैल को पकड़ लिया। परंतु जब भीम ने बैल को पकड़ना चाहा, उसी समय बैल रूपी बाबा bholenath अंतर्ध्यान हो गए और अंतर्ध्यान होते होते भी भीम ने बैल का पिछला भाग पकड़ लिया और वो पिछला भाग बैल के हाथ में रह गया। बाबा bholenath पांडवों की ये दृढ़ तपस्या देखकर, दृढ़ भक्ति देखकर बहुत ही अत्यंत ही प्रसन्न हुए और इतने प्रसन्न हुए कि उन्होंने तत्काल दर्शन दिया और सारे भाई बंधुओं को कहा जाता है कि आप किसी भी प्रकार से अगर पाप से पीड़ित हैं, अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार का पाप लग गया है, तो पाप से मुक्ति देने का एकमात्र रास्ता है बाबा bholenath. वो कोई भी पाप को काट सकते हैं। मैंने त्र्यंबकेश्वर में बताया कि भगवान गौतम, महर्षि गौतम को जब गौ हत्या का पाप लग गया था तो उनके गौ हत्या के पाप कटने के लिए भी महर्षि गौतम ने बाबा bholenath की तपस्या की थी और त्र्यंबकेश्वर में बाबा bholenath ने आशीर्वाद दिया था महर्षि गौतम को कि आपका गौ हत्या का पाप समाप्त होगा। यहाँ भी पांडवों को भ्रातृ हत्या का, स्वजन हत्या का पाप बाबा bholenath ने तत्काल दर्शन देकर मुक्त कर दिया। और उसी समय भगवान शंकर की बैल की पीठ की जो आकृति है वो त्रिकोणाकार आकृति है। उस रूप में, वही त्रिकोणा रूप में एक शिवलिंग के रूप में Kedarnath में विराजित हो गए। फिर पांडवों ने वहां पे बाबा bholenath का मंदिर का निर्माण करवाया, उस जो त्रिकोण अनुसार शिवलिंग की स्थापना की और आज तक उसी शिवलिंग की पूजा हम मानव जाति करते हैं और बाबा bholenath मानव कल्याणार्थ हेतु उसी Kedarnath में बैल के उसी त्रिकोण रूप में Kedarnath में पूजे जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि जब भगवान शंकर बैल के रूप में अंतर्ध्यान हुए तो उस बैल का धड़ से ऊपर का भाग, धड़ के पीछे का भाग तो भीम ने पकड़ लिया, धड़ से ऊपर का भाग काठमांडू में गिरा था, जो भगवान pasupatinath के रूप में पूजे जाते हैं। उनकी भुजा तुंगनाथ में, मुख रुद्रनाथ में, नाभि मदमदेश्वर में और जटा कल्पेश्वर में गिरा था।
और इन सारे पांचों जगह को Kedarnath के रूप में ही पूजा जाता है। बाबा केदारनाथ पृथ्वी से इतनी ऊंचाई पर है कि अगले 6 महीने तक बाबा केदारनाथ की पूजा अर्चना की जाती है और फिर 6 महीने के लिए बंद हो जाते हैं। और उन 6 महीने में अखंड दीप मंदिर के अंदर लगातार जलते रहते हैं। और ऐसी पौराणिक मान्यता है कि जो 6 महीने मनुष्य के लिए बाबा bholenath वर्जित है, उन 6 महीने में बाबा bholenath की पूजा अर्चना का भार सीधे रूप से देवों पर आ जाता है और देवलोक के वासी आकर उनकी पूजा अर्चना साधना करते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी आज की ज्योतिर्लिंग कथा, कमेंट्स में ज़रूर बताएंगे। और अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। आपका दोस्त इंजीनियर श्रीएम झा को विदा दीजिए। अगले दिन फिर मिलेंगे एक और कथा साहित्य लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद।